चलिए स्टूडेंट हम लोग इस Question नंबर तीन को सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट आप लोग Question को पढ़िए, इसमें क्या कहा जा रहा है, किसी कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः, देखिए हम लोग लिखते चलते हैं, लंबाई कितना दिया गया है 825 सेंटीमीटर दिया गया है, चौड़ाई कितना दिया गया है बच्चों, चौड़ाई को हम लोग बी से दिखाते हैं और बी इज इक्वल टू हमें 675 सेंटीमीटर दिया गया है। और यहाँ पर बात किसकी की जा रही, ऊंचाई की, ऊंचाई को एच से दिखाते हैं और एच इज इक्वल टू 450 सेंटीमीटर दिया गया। ठीक है स्टूडेंट, आगे देखिए क्या कहा जा रहा है, ऐसा सबसे लंबा फीता ज्ञात कीजिए जो कमरे की तीनों बीमाओं को माप कर लिए। तो स्टूडेंट सबसे लंबा फीता निकालना, इस केस में कैसे निकालेंगे, तो ये जो बीमाएं दी गई इनका मासा, ठीक है, लिखिए ऐसा लंबा, ऐसा सबसे लंबा फीता ज्ञात कीजिए। तो ऐसा सबसे लंबा फीता लिखिए, सबसे लंबा फीता, सबसे लंबा फीता, लंबा फीता, जो सबसे लंबा फीता होगा, यहाँ पर जो हमें लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दी गई इनके मासा के बराबर होगा। ठीक है, सबसे लंबा फीता, सबसे लंबा फीता कमरे की लंबाई डायरेक्टली लिखते हैं, सबसे लंबा फीता 825, 675 और 450 के मासा के बराबर होगा। ठीक है, जो सबसे लंबा फीता होगा स्टूडेंट, यहाँ पर ये जो संख्याएं दी गई इनके मासा के बराबर होगा। तो चलिए हम लोग इन संख्याओं का मासा निकालते हैं। तो इन संख्याओं का मासा निकालने के लिए क्या करेंगे स्टूडेंट, सबसे पहले हमें इन संख्याओं को कुछ इस तरीके से लिखना पड़ेगा, भाई अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिखना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग इनको अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिख देते हैं। ठीक है स्टूडेंट, अब 825 को मैं लिखना है तो आप अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिखने के लिए क्या करते हो, ऐसे लिखिए और इनको काटिए। देखिए किससे कटेगा, पाँच दो सात आठ पंद्रह, तीन से कट जाएगा, तीन से विभाज्यता का नियम लागू हो रहा है, तीन से काटिए, तीन दूनी छः दो आठ, ये हो जाएगा कितना बाईस, तीन सते इक्कीस, एक बाईस हो जाएगा पंद्रह, तीन पचे पंद्रह कट गया, पाँच सात बारह दो चौदह, अब ये हमारा तीन से नहीं कटेगा, पाँच से कटेगा, पाँच से काटते हैं, पाँच पचे पच्चीस, दो सत्ताईस, ये हो गया पच्चीस, पाँच पचे पच्चीस। अब किससे कटेगा, पाँच से, तो पाँच से काटेंगे यहाँ पर ग्यारह आ जाएगा और ग्यारह से काट देंगे तो यहाँ पर वन आ जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पर जो हमारी संख्या है 825, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, तीन गुणे में पाँच गुणे में पाँच और गुणे में ग्यारह। ठीक स्टूडेंट, तो संख्या 825 को हमने अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिख दिया है। चलिए यहाँ पर जो हमारी संख्या 675 है, 675 को भी हम लोग अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिख लेते हैं। ठीक है स्टूडेंट, काटिए, पाँच सात बारह छः अट्ठारह, तीन से कट जाएगा, काट दीजिए, तीन दूनी छः और यहाँ पर तीन दूनी छः एक सात, ये हो गया पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, दो सौ पच्चीस आ गया। अब किससे कटेगा, पाँच दो सात दो नौ, तीन से अब भी कट जाएगा, काट दीजिए, तीन सते इक्कीस, एक बाईस, हो गया पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, तो किससे कटेगा, तीन से कट जाएगा, काटिए, तीन दूनी छः एक सात, तीन पचे पंद्रह। अब किससे कटेगा, अब डायरेक्टली पाँच से कटेगा, तो पाँच से काटेंगे पाँच आ जाएगा, फिर पाँच से काटेंगे वन आ जाएगा। तो क्या लिख सकते हैं छः सौ पचहत्तर को, तीन गुणे में दो, तीन गुणे में तीन गुणे में तीन इंटू में पाँच, और क्या लिख सकते हैं बच्चों, इंटू में पाँच। तो जो हमारी संख्या 675 है इसको भी हमने अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिख दिया। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर जो संख्या हमारे पास 450 है, 450 को भी हम लोग अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिखते हैं। तो ऐसे कर दीजिए, काटिए इसको आप, किससे कटेगा, दो से, दो से काट देते हैं, दो दूनी चार, दो दूनी चार एक पाँच, ये हो जाएगा कितना, दस, दो पंचे दस, काट दिया। तीन से काटिए, तीन से कटेगा, तीन सते इक्कीस, एक बाईस, ये हो गया पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, फिर तीन से काटोगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर पच्चीस, पाँच से काटेंगे तो पाँच आएगा, फिर पाँच से काट देंगे तो वन आ जाएगा। तो क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट, दो गुणे में तीन गुणे में तीन गुणे में पाँच और गुणे में पाँच। तो स्टूडेंट इसका मासा क्या हो जाएगा, आप लोग मासा बताइए, मासा कैसे निकालते हैं। जो हमारा इसमें भी हो, इसमें भी हो, उसमें भी हो, उन्हीं संख्याओं को हम लोग मल्टीप्लाई के साथ लिख लेंगे। ठीक है, चलिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो है और कहीं दो नहीं दिख रहा, यहाँ पर तीन है, चलिए देखिए यहाँ पर तीन है, एक ही तीन है ना, तो यहाँ पर भी तीन है और देखिए यहाँ पर भी तीन है, तो तीन हमारा इन तीनों में है, तो यहाँ पर तीन लिख देंगे मल्टीप्लाई के साथ लिखिए। देखिए यहाँ पर एक पाँच है और यहाँ पर देखिए सब में दो दो पाँच है ना, यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी दो पाँच है, यहाँ पर भी दो पाँच है और यहाँ पर भी दो पाँच है, और कहीं आपको कुछ कॉमन दिख रहा है स्टूडेंट, नहीं दिख रहा, तो यहाँ पर लिख लेंगे पाँच गुणे में पाँच। और कुछ कॉमन दिख रहा है, देखिए नहीं दिख रहा ना, जो ऐसी संख्या आपको लेनी है जो तीनों में हो, तो तीनों में तीन है, पाँच है, फिर पाँच है और कुछ नहीं है, तो इन्हीं को मल्टीप्लाई करके लिख दीजिए पाँच पच्चीस पच्चीस तिया पचहत्तर सेंटीमीटर। तो स्टूडेंट जो हमारे पास तीनों संख्याएं थी, इन तीनों संख्याओं का मासा क्या आ गया, पचहत्तर। तो सबसे लंबा फीता क्या हो जाएगा, पचहत्तर सेंटीमीटर का। लिखिए, अतः अतः क्या कही जा रही, ऐसा सबसे लंबा फीता ज्ञात कीजिए जो कमरे की तीनों बीमाओं को पूरा पूरा माप सके। अतः उस फीते की लंबाई, उस फीते की लंबाई 75 सेंटीमीटर होगी। ठीक है स्टूडेंट, जो कमरे की तीनों बीमाओं को, जो कमरे की कमरे की तीनों बीमाओं को पूरा पूरा माप लेगा, बीमाओं को पूरा पूरा माप लेगा। तो स्टूडेंट इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं, ये जो हमारा Question था हमने इस Question को सॉल्व कर लिया है। तो चलिए बच्चों आप लोग पढ़ते रहिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.